gyanvapi परिसर स्थित व्यास जी के तहखाने में पूजा पर मुस्लिम पक्ष को झटका लगा है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने व्यास जी के तहखाने में पूजा पर रोक लगाने से इनकार करते हुए अंजुमन इंतजामिया कमेटी की दोनों याचिकाओं को खारिज कर दिया है। हाईकोर्ट ने जिला कोर्ट के आदेश को बरकरार रखा है, जिसके बाद व्यास जी के तहखाने में नियमित पूजा जारी रहेगी। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने Gyanvapi स्थित व्यास जी के तहखाने में हिंदुओं की पूजा के अधिकार को सुरक्षित रखा है। हालाँकि मुस्लिम पक्ष के पास अभी इस मुद्दे को लेकर सुप्रीम कोर्ट जाने का विकल्प खुला है, लेकिन हिंदू पक्ष का कहना है कि अगर ऐसा होता है तो वो सुप्रीम कोर्ट में कैविएट दाखिल करेंगे। मुस्लिम पक्ष ने व्यास जी के तहखाने में पूजा पर रोक लगाने की मांग की थी। इस मामले में हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन ने कहा कि आज इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अंजुमन इंतजामिया की दोनों याचिकाओं को खारिज कर दिया है। इसका मतलब ये है कि व्यास जी के तहखाने में पूजा चल रही थी, वो वैसे ही चलती रहेगी। अगर वे सुप्रीम कोर्ट जाएँगे तो हम भी सुप्रीम कोर्ट में अपनी बात रखेंगे।
बाद में कर लो भैया।
चलो रोल। सर आज कोर्ट ने क्या ऑर्डर
जी, आज रोहित रंजन अग्रवाल साहब के यहाँ मुस्लिम पक्ष द्वारा दाखिल की गई फर्स्ट अपील फ्रॉम ऑर्डर और 227 की एप्लीकेशन में ऑर्डर रिजर्व हुआ था, जिसमें कि आज ऑर्डर प्रोनाउंस किया है। लॉर्डशिप ने मुस्लिम पक्ष की याचिकाओं को बलहीन पाते हुए उसे खारिज कर दिया है और ये कहा है जो जो डिस्ट्रिक्ट जज का जो आदेश था पूजा जारी रखने का, वो पूजा एज इट इज होती रहेगी। और अभी पूरा ऑपरेटिव पोर्शन उन्होंने पढ़ा है, फाइनल ऑर्डर अभी आएगा, ऑर्डर काफ़ी बड़ा है, वो हम पढ़ के फिर बाकी और बता पाएंगे उन्होंने किस बेसिस में किस आधार पे।
सर ग्राउंड क्या था जो खारिज?
ग्राउंड ये है कि जो डिस्ट्रिक्ट जज का आदेश है वो सही था, वो गलत नहीं था और उनके द्वारा दी गई दलीलें बलहीन पाते हुए उन्होंने खारिज किया। अब कैसे उन्होंने उनको रिबट किया वो हम ऑर्डर आने के बाद ही बता पाएंगे आपको।
अच्छा, तो अब मुस्लिम पक्ष इसके बाद अब क्या?
इसके बाद उनके पास दो ऑप्शन रहते हैं, या तो यहाँ के ऑर्डर का रिव्यू करें या फिर सुप्रीम कोर्ट में स्पेशल अपील फ्रॉम ऑर्डर करें।
जैसे दोनों ऑर्डर जो दोनों
वो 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 दो, दोनों याचिकाओं में फैसला आया है जी। ठीक है।
आपको बता दें कि 31 जनवरी को वाराणसी की जिला अदालत ने व्यास जी के तहखाने में पूजा अर्चना की इजाजत दे दी थी, जिसके बाद काशी विश्वनाथ ट्रस्ट की ओर से यहां पर पूजा शुरू कर दी गई है। तहखाने तक जाने के लिए नंदी के बगल से रास्ता बनाया गया है। हिंदू पक्ष का दावा है कि साल उन्नीस सौ तिरानवे में तत्कालीन सरकार ने यहां पर पूजा पर रोक लगा दी थी। वहीं मुस्लिम पक्ष प्लेसे ऑफ वर्शिप एक्ट का हवाला देकर इस पर रोक लगाने की मांग कर रहा है।